How to make sure कि ध्यान अच्छे से लगे, जैसे कि परसों बहुत अच्छा meditation हुआ and I felt energised, but कल बिल्कुल भी संतुलन नहीं बन पाया। क्या कुछ उपाय किए जा सकते हैं जिससे कि ऐसी स्थिति से बचा जा सके और ध्यान रोज सही से किया जा सके?
तो नम्रता, जो हमारे अभी एक दर्शक ने पूछा था कि मैं दो सालों से तो ध्यान कर रही हूँ बट मेरा, मैं वो शून्य अवस्था में नहीं जा पा रही।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है हमें समझना कि जब हम, जो हम एक घंटा या दो घंटा जो भी हमारी साधना का समय है, उसके पहले और बाद हम क्या चीज़ कर रहे हैं। आप ध्यान में अपने आप के बकेट को फिल तो कर रहे हैं, बट जब आप ये सारी चीज़ें जो अननेसेसरी, जो अनावश्यक चीज़ें हैं वो करना शुरू करते हैं तो आप इस बकेट में छेद कर देते हो। तो वो क्या होगा, आपने ऊर्जा तो इकट्ठा कर लिया ध्यान के माध्यम से, जो जिस दिन में आपको लग रहा है कि आपका बहुत अच्छा ध्यान हो रहा है, बट उन छेदों से क्या हो रहा है, वो पानी, वो ऊर्जा लीकेज लीकेज पॉइंट्स बन जाती है। तो जब आप एक्चुअली ध्यान में बैठते हो अगली बारी, because आपका एनर्जी स्टेट लो हो जाता है, आपको फिर से अपने आप को रीस्टार्ट करना पड़ता है। तो जब तक आपका पूरा, आप पूरे एनर्जेट एनर्जेटिकली आप पूरी तरह से फुल नहीं हो, तो आप वो जो शून्य अवस्था का अनुभूति आप करना चाहते हो वो आपको कैसे मिलेगा? तो it is very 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 important. तो ये जो हम एक घंटे का हमारा ध्यान का साधना रहता है, वो सिर्फ ये एक घंटा नहीं, जो बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है हमारे डे डे में जो भी हम कार्य कर रहे हैं, that really impacts. तो आप कितने बारी नकारात्मक शब्द का प्रयोग करते हैं या अब्यूजिव लैंग्वेज को यूज़ करते हैं, या आप आम, बहुत आप मोटिवेटिंग शब्द जो प्रोग्रेसिव वर्ड्स हैं या अननेसेसरी बातें करते हैं, आप देखिएगा इधर उधर की बातें, पॉलिटिक्स की बातें, जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसके बारे में बातें, कहाँ पर आवश्यक है कहाँ पर अनावश्यक है। अनावश्यक बातों से हमारी ऊर्जा का नष्ट होता है। वैसे ही आप क्या देख रहे हैं, जो आपको देखना है क्या आप वो देख रहे हैं, आप कितना समय अपना फ़ोन पे बिता रहे हैं, आप कितना इस सोशल मीडिया को कंज्यूम कर रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। Because जो आप देखते हो आपके माइंड में एक इन्फॉर्मेशन की तरह स्टोर होए जा रहा है। आप जानते भी नहीं हो कि कैसे मीडिया आपके माइंड को इम्पैक्ट कर रहा है। हाँ, आप पीएमसी ही देख रहे हैं तो वो अलग बात है, बट कितना समय आप अननेसेसरली दूसरों इधर उधर की बातों का कंटेंट आप देख रहे हैं, that also impacts. जो भी आपके माइंड में रजिस्टर होता है, जो आपका बिलीफ सिस्टम ऑलरेडी आपके माइंड में बैठा हुआ है, उसके साथ जुड़ जाता है। तो आपके माइंड को फिर से अपने आप को रिवायर करने के लिए इतना फिर से एफर्ट लगाना पड़ता है।
So that one hour of meditation, आपका जिस दिन बहुत अच्छा meditation हुआ, it is very good, but ये नहीं है कि अगला दिन जब आप ध्यान कर रहे हो आपका ध्यान नहीं लग रहा। आपको लग रहा है कि आपका ध्यान नहीं लग रहा, बट ध्यान लग रहा है, ऊर्जा मिल रही है। इट इज़ जस्ट दैट आपने ऑलरेडी उसका, आपने प्रीवियसली अपना एनर्जी बहुत कम कर दिया, तो इसको ज़्यादा समय लग रहा है इस इस बकेट को फिल करने के लिए। That is the only thing. दूसरी बात, हम जो अक्सर अपने ध्यान के साथ एक्सपेक्टेशन रखते हैं, जब हमने ध्यान को भी बहुत बहुत लोगों ने भगवान या किसी गुरु से रिप्लेस कर दिया है meditation को, और हम हाँ हम ध्यान में बैठ के भी बहुत सारे थॉट्स के साथ ही बैठते हैं कि अब मैं इनको फॉरगिव करना चाहता हूँ या अब मैं आज इस प्रश्न का उत्तर मैं सुलझा लेना चाहता हूँ। बहुत सारे थॉट्स के साथ ही हम ध्यान में बैठते हैं एक्सपेक्टेशंस के साथ। नाउ एक्सपेक्टेशंस की ऊर्जा कैसे काम करती है कि जब एक्सपेक्टेशन मीन्स आप इस प्रेजेंट मोमेंट में पूरी तरह से नहीं हो, यानी कि जब आप इस, आपका शरीर प्रेजेंट है बट माइंड एब्सेंट है, बिकॉज माइंड क्या है, माइंड एक इमोशनल स्टेट में किसी पास्ट या पास्ट आउट, प्रेजेंट या फ्यूचर आउटकम के साथ जुड़ा हुआ है। तो क्या होगा, तो आप ले तो रहे हो meditation में आप एनर्जी, बट ऑटोमेटिकली वही एनर्जी ड्रेन भी हो रही है साथों साथ। सो ध्यान में नो एक्सपेक्टेशन, ध्यान केवल ध्यान के लिए कीजिए। जब आप अपने आंखें आंखें बंद करके हाथों और पैरों को क्रॉस कर लेते हैं, जस्ट फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग, हर चीज़ के बारे में भूल जाइए। केवल आप उस समय जितना भी समय आप बैठ पा रहे हैं, आप अपने लिए टारगेट दीजिए, यद भावम तद भवते। अभी कुछ भी हो जाए मैं अगले आधे घंटे के लिए अपनी आंखें नहीं खोलूंगा, and you complete the thirty minutes, कुछ भी हो जाए। और आप ये देखिएगा कंसिस्टेंट प्रैक्टिस के साथ आपको क्या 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 आपको बदलाव दिखेंगे। जब भी हम कोई भी कार्य अगर हम एक्सपेक्टेशन से करते हैं, हम अक्सर चाहते हैं कि रिलेशनशिप्स में हमें एक दूसरे के साथ एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहिए, पर जब हम एक्सपेक्टेशन रखते हैं जो चीज़ है उसको हम नहीं देख पाते, क्योंकि हमने जो वास्तविकता है उससे दूर हम हट जाते हैं, एक फ्यूचर आउटकम के लिए इंतज़ार कर रहे थे और जिस जो है उसका अप्रिशिएट नहीं, उसको अप्रिशिएट नहीं कर पाते। और ध्यान अल्टीमेटली क्या है, आपको किसी सिचुएशन को बदलने की आवश्यकता नहीं है। हम अनेक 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 जन्म लेके आए हैं इस ध्यान को प्रक्रिया, ध्यान की प्रक्रिया को अपनाने के लिए। क्यों? ना किसी सिचुएशन को बदलने के लिए, पर जो जैसा है उसको वैसे स्वीकारने के लिए। तो ध्यान में आपके साथ जो भी हो रहा हो, आप शून्य अवस्था में जा पा रहे हैं, नहीं जा पा रहे हैं, आपको बहुत अच्छा ध्यान हो रहा है या आपको बहुत सारे थॉट्स आ रहे हैं, दोनों ओके हैं। Just do meditation for the enjoyment of meditation.
यहाँ पे मैम वो जो आपने एक वर्ड बोला कंस्टेंट प्रैक्टिस, मतलब कि प्रैक्टिस जो है वो लगातार हमें करती रहनी चाहिए।
Yes,
जैसे कि हम ध्यान लगातार करते रहेंगे तो हमारा ध्यान जो है वो बेहतर होगा और जो हमारा ज्ञान है वो स्वतः खुद ही बढ़ेगा।
yes,
जैसे आपने कहा कि अक्सर ऐसा होता है कि हम किसी क्वेश्चन के साथ ध्यान करने बैठ जाते हैं कि हम ध्यान करेंगे तो हमें इसका उत्तर मिल जाएगा, तो हम उस क्वेश्चन में ही उलझे रह जाते हैं, आंसर तक हम पहुंच ही नहीं पाते हैं।
yes, correct, correct.
तो अगर हम ध्यान पे फोकस करेंगे तो आंसर हमें स्वयं ही आ जाएगा।